मम्मी एक खाना खाने से पहले फोटो लेने का क्या शोक पढ़ गया आपको अरे वो अंकित है न बिचारा उसे वो होस्टल का खाना अच्छा नहीं लगता कहता है मा आपके खाने की फोटो देखकर खाना थोड़ा ठीक लगता है इसलिए उसको ये खाने की फोटो भेज देती हूँ क्या मम्मी आपके लाड़ प्यारे न कुछ जादे बिगाड रखा है उसको अरे वो कभी बड़ा भी होगा यह यह फाल्तू की जीत करने वाला बच्चा ही बना रहेगा अभी रुको मैं बात करती हूं उससे यह वाट्सप और फेस्बूक ने न आदी दुनिया पागल बना रखी है हेलो हेलो नमस्ते दीदी नमस्ते अंकित यह तुने मुम्मी को क्यों प्रेशान कर रखा है अले नहीं दीदी आप एक से को कह रहे हो इतनी दूर है के भी तुझे मुम्मी को प्रेशान करे बगर तरह को चैन नहीं मिलता न तुरह दिन पूरा नहीं होता तो प्यारे भाई ये बताए ये लंच और डिनर की फोटो का क्या चक्कर है दिदी आपको तो पता है पापा के मरने के बाद मा का हम दोनों के लावा कोई भी नहीं था और बापकी साधी हो गए थी और आप अपने घर चले गए थे पिछली बाद जो मैं चुट्टियों में घर आया तो काम वाली बाई ने बताया कि मा कभी कभी खाना बनाती है वनक चाय के साथ बिस्कुट और ब्रेड खाकर रह जाती है और बहुत उदास बैठी रहती है उन्हें रोड ढंका खाने खिलवाने इससे अच्छा तरीका मुझे समझ नहीं आया जीदी मा मुझे पोटो बेजने के चक्कर में खाना बनाती भी है और खाती भी है तो खाना बनाने के चक्कर में जाय बीजी भी रहती है अंकित तो सच में बड़ा हो गया मेरे भाई मुझसे भी बड़ा दीदी वक्त और हलाद इसान को समय से पहले बड़ा कर देते हैं ना और मम्ने का ख्याल रखना दीदी बाए दीदी हाई फ्रेंड्स आपको क्या लगता है अंकित ने सोचल मीडिया का सही इस्तिमाल किया सोचल मीडिया का इस्तिमाल हमें अपनों से दूर कर रहा है या जोड कर रख रहा है